नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. mithun राशि वालों, ब्रह्मांड में सभी ग्रह अपने निर्धारित समय पर गोचर या वक्री होते रहते हैं और इसी क्रम में ग्रहों के राजकुमार जो व्यापार के कारक हैं, बुद्धि के कारक हैं, आपकी वाणी के कारक हैं, स्किन के कारक हैं और संचार के कारक हैं, जब वो 14 अक्टूबर को तुला राशि में वक्री हो जाएंगे और 3 नवंबर तक यहाँ पर वक्री अवस्था में रहेंगे, तब आप मिथुन राशि वालों के जीवन पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, आज हम आपसे यही साझा करेंगे। देखिए मिथुन वालों, बुध आपकी राशि से पांचवें भाव में स्थान में वक्री हो रहे हैं। अब इस समय आपको नए नए अवसर मिलेंगे। जो विद्यार्थी हैं, भविष्य को लेकर आप अच्छी अच्छी योजनाएं बनाएंगे। इस समय आपको अपनी प्रतिभा दिखाने का भी मौका मिलता रहेगा। साथ ही घर परिवार के साथ आपके संबंध बेहतर होंगे, उनसे लाभ भी मिलेगा। वैसे तो आपके अंदर जो रचनात्मक क्षमता है वो बढ़ेगा। आपको आत्मनिर्भर बनने का प्रयास इस समय करना चाहिए, उसमें सफलता भी मिलेगी। दाम्पत्य जीवन के लिए ये समय अच्छा है और रिश्तों में भी मजबूती आती हुई नजर आएगी। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो बुध आपकी राशि के जो है आपके स्वामी भी हैं और चतुर्थ भाव के भी स्वामी हैं। अब ऐसे में आपके गोचर में जब पंचम भाव में रहेंगे तब कुंडली में इस भाव को संतान का भाव कहते हैं और साथ ही इस भाव से आपका रोमांस, प्यार, संतान, आपकी जो बुद्धि है, आपकी जो शिक्षा है, उसके नए अवसरों को भी देखा जाता है। तो यानी ये जो 20 दिन है आप मिथुन राशि वालों के लिए क्या होगा ना कि बस ये समझ रहे हैं कि आपके जो विचार हैं, आपके अंदर जो रचनात्मक क्षमता है, वो आप बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस में रहेंगे और इसी आत्मविश्वास, यहाँ पर ओवर कॉन्फिडेंस हो सकता है या फिर आपको लगेगा जैसे आपका आत्मविश्वास जो है वो थोड़ा सा डगमगा रहा है। तो ऐसे में आप किसी बात को लेकर थोड़ा सा असहज हो सकते हैं, तो इस पर आपको कंट्रोल रखना होगा क्योंकि भावनात्मक रूप से अगर आप परेशान हो जाएंगे तो चीज़ों को आप बेहतर तरीके से नहीं कर पाएंगे। किसी भी कार्य को पूरा करने के लिए आपको थोड़ा ज़्यादा समय भी लगेगा और इस समय सिर्फ आपको ये ज़रूरत है कि आप जो भी चुनौतियाँ यहाँ पर आप पहले से अगर आप कुछ चीज़ों को बेहतर करके रखते हैं तो चुनौतियों को बेहतर तरीके से आप ठीक कर पाएंगे, हल निकाल पाएंगे। लेकिन सफलता के लिए आपको सही योजनाएं बनाए हों, बनाने होंगे, सही मार्ग पर आपको चलने होंगे, सही तरीके से आगे बढ़ना होगा। और ज्योतिष में कुंडली के पंचम भाव से आपके रोमांस, आपके प्रेम का भी ज्ञात होता है। अब वक्री बुध यहाँ पर आपके लव से आपकी भावनाओं को व्यक्त करने में आपको असफलता दिला रहे हैं, यानी जिस भाव में बैठेंगे वहाँ पर आपको परेशानी हो रही है। अब क्या करेंगे? देखिए समय, इस समय नए रिश्ते में आना आपके लिए अच्छा नहीं है क्योंकि आप यहाँ धोखा खा सकते हैं। तो आप किसी भी नए रिश्ते में आने से बचें। अगर शादीशुदा हैं तो जीवन में इस समय कोई भी आपका पुराना प्यार लौट सकता है। इस समय आपका जो वर्तमान है सबसे ज़्यादा प्रभावित रहेगा और आपको अपने जीवन साथी के साथ, चूँकि आपके रिश्ते जो हैं उसको बेहतर बनाना होगा। वैवाहिक जीवन में जो आपको आपका जो प्रयास है उसको तेज कीजिए, ये ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि आपको सकारात्मक तरीके से उनके साथ रहना होगा। वक्री बुध अच्छा फल देते हुए भी नहीं दे पाएंगे क्योंकि आप कभी-कभी ओवर कॉन्फिडेंस में होंगे, कभी-कभी आपका कॉन्फिडेंस ही खत्म हो जाएगा। जो विद्यार्थी हैं खासकर उनके लिए।
तो पढ़ाई पे फोकस बनाना है, गायत्री मंत्र पढ़ें, इससे आपको लाभ होगा। दूसरी बात, इस समय आप संभव हो रोज सुबह ओम बुम बुधाय नमः का जप कीजिए, कम से कम 108 बार, और रोज शाम में ओम ब्रिंग ओम संग शनिचराय नमः का जप कीजिए, क्योंकि शनि की ढैया भी आपके ऊपर चल रही है, तो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। तो हम फिर आपसे मिलेंगे। अगर पसंद आ रहा हो तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। हर हर महादेव, धन्यवाद।